जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है बहादुर लोधी और आज की इस वीडियो में हम हाल ही के कुछ दिनों के Current Affairs के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। और दोस्तों, इन सभी क्वेश्चन को हम हमेशा की तरह बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखें। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। और नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में तैंतीसवां सरस्वती सम्मान 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो दोस्तों, सरस्वती सम्मान 2023 ये मार्च 2024 में दिया गया है, ठीक है। और किसको दिया गया है? तो प्रभा वर्मा को दिया गया। डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम सारे इंपॉर्टेंट फैक्टों को डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों, अभी हाल ही में तैंतीसवां सरस्वती सम्मान 2023 ये प्रभा वर्मा को दिया गया और उनके उपन्यास रौद्र सात्विकम के लिए दिया गया है, ठीक है। इससे पहले जो बत्तीसवां सरस्वती सम्मान है 2022 में ये शिवशंकरी को दिया गया था और इनकी पुस्तक सूर्यवंशम के लिए दिया गया था, ठीक है। हम बात करें सरस्वती सम्मान की तो ये किसके द्वारा दिया जाता है? के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। और सरस्वती सम्मान एक वार्षिक पुरस्कार है जो कि पिछले दस वर, दस वर्षों में प्रकाशित उत्कृष्ट साहित्यिक कृति के लिए दिया जाता है। ये जो पुरस्कार है ना, ये किसी भारतीय नागरिक द्वारा किसी भी भारतीय भाषा में लिखी गई कृति के लिए दिया जाता है। पहली बार ये पुरस्कार किसको दिया गया था? हरिवंश राय बच्चन को दिया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है। तो ये कंप्लीट फैक्ट याद रखना है आपको सरस्वती सम्मान के बारे में, ठीक है। तैंतीसवां याद रखना है कि प्रभा वर्मा को दिया गया और इससे पहले जो बत्तीसवां है ना, ये शिवशंकरी को दिया गया था। दोनों आपको जरूर याद रखना है। नंबर सेकंड क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र की वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2024 के अनुसार खुशहाल देशों की सूची में भारत की रैंकिंग क्या है? तो दोस्तों, अभी हाल ही में वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2024 जारी किया गया है और इस इंडेक्स में अपना देश भारत जो है ये 126वें स्थान पर है, ठीक है। हम बात करें 2023 में तो 2023 में भी भारत 126वें स्थान पर ही था। हालांकि 2023 में भारत सरकार ने इस इंडेक्स को नकार दिया था, ठीक है। लेकिन याद रखना 2023 और 24 दोनों में भारत 126वें स्थान पर है खुशहाल देशों की सूची में। और डिटेल से हम क्वेश्चन को समझ लेते हैं। तो मार्च 2024 को यूनाइटेड नेशन के सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क ने वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2024 जारी किया है और इस इंडेक्स में 143 देशों को स्थान दिया गया और 143 देशों में अपना देश भारत 126वें स्थान पर रहा है। 2023 में भी 126वें स्थान पर था और इस इंडेक्स में फिनलैंड लगातार सातवीं बार दुनिया का सबसे खुशहाल देश बन के उभरा है। अफगानिस्तान इस इंडेक्स में आखिरी पायदान यानी कि एक सौ 43वें स्थान पर है। और टॉप चार देशों की बात करें तो फिनलैंड जो है पहले स्थान पर है, डेनमार्क दूसरे पर, आइसलैंड तीसरे पर और स्वीडन चौथे स्थान पर है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अभी हाल ही में मानव विकास सूचकांक भी जारी किया गया। तो मानव विकास सूचकांक में अपना देश भारत जो है ये 134वें स्थान पर है। ओके, मानव विकास सूचकांक की बात करें तो ये यूएनडीपी यानी कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा जारी किया गया और इस सूचकांक में भारत एक सौ तिरानवे देशों में से 134वें स्थान पर है और वर्ष 2023 में जारी मानव विकास सूचकांक में अपना देश भारत 135वें स्थान पर था। ठीक है, टॉप तीन देशों की बात करें तो स्विट्जरलैंड पहले स्थान पर है, नॉर्वे दूसरे पर और आइसलैंड तीसरे स्थान पर है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, हाल ही में नेपाल के किस शहर को नेपाल की पर्यटन राजधानी घोषित किया गया है? तो दोस्तों अभी हाल ही में नेपाल के पोखरा शहर के लिए नेपाल की पर्यटन राजधानी यानी कि टूरिज्म कैपिटल घोषित किया गया है। ठीक है, हम बात करें नेपाल की तो नेपाल की राजधानी है काठमांडू। यहाँ की जो करेंसी है वो है नेपाली रुपया। और राष्ट्रपति कौन है? तो रामचंद्र पौडेल राष्ट्रपति हैं, प्रधानमंत्री हैं पुष्प कमल दहल प्रचंड। ठीक है, और याद रखना ये भारतीय मूल के हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वुमेन प्रीमियर लीग यानी कि डब्ल्यूपीएल 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? मोस्ट से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों जिस प्रकार से पुरुषों के लिए आईपीएल होता है ना, तो आईपीएल की ही तर्ज पर महिलाओं के लिए डब्ल्यूपीएल शुरू किया गया था पहली बार 2023 में। ठीक है, 2023 में पहला संस्करण खेला गया था और 2024 में दूसरा संस्करण खेला गया और दूसरा संस्करण जो है ये आरसीबी यानी कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने जीत लिया है। सारे इंपॉर्टेंट फैक्टों को हम डिस्कस करेंगे। दोस्तों डब्ल्यूपीएल दो हज़ार तेईस चौबीस का आयोजन किया गया भारत के दो शहरों बेंगलुरु और नई दिल्ली में। संस्करण मैंने बताया कि दूसरा संस्करण है, जीता है आरसीबी ने। ठीक है, और इसके कप्तान कौन है? तो स्मृति मंधाना आरसीबी की कप्तान है। और विजेता रही है दिल्ली कैपिटल और दिल्ली कैपिटल की कप्तानी करी है मैग लेनिंग ने। ठीक है, याद रखना आरसीबी ने दिल्ली कैपिटल को आठ विकेट से हराया है। ठीक है, और टोटल पांच टीमें शामिल रहीं डब्ल्यूपीएल में। और ऑरेंज कैप का खिताब जो है ये सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी को दिया जाता है। तो सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं एलिस पेरी ने तीन सौ सैंतालीस। ठीक है, और पर्पल कैप का खिताब जो है ये पूरे टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले खिलाड़ी को दिया जाता है, तो ये श्रेयंका पाटिल को दिया गया। इन्होंने पूरे टूर्नामेंट में तेरह विकेट लिए हैं। और most valuable player of the tournament का जो खिताब है ना ये दीप्ति शर्मा को दिया गया है। ये सारे फैक्ट याद रखना है। अब बताइए, भारत में नागरिकता संशोधन अधिनियम यानी कि सी ए ए दो हज़ार उन्नीस।
कब लागू किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा ही जाएगा। तो दोस्तों जो सी ए ए है ना, ये लागू किया गया है 11 मार्च 2024 को, ठीक है। ये डेट अपने दिमाग में छाप लीजिए, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा। और सारे फैक्टों को हम डिस्कस कर लेते हैं नागरिकता संशोधन कानून यानी कि सी ई ए 2019 के बारे में। तो देखिए, भारतीय नागरिकता कानून 1955 में बदलाव के लिए 2016 में नागरिकता संशोधन विधेयक 2015 संसद में पेश किया गया था, ठीक है। और ये लोकसभा में पास होता है 10 दिसंबर 2019 को और राज्यसभा में ये पास होता है एक दिन बाद 11 दिसंबर 2019 को, और उसके एक दिन बाद राष्ट्रपति से भी मंजूरी मिल जाती है। तो 11 दिसंबर, 12 दिसंबर, 10 दिसंबर, 11 दिसंबर और 12 दिसंबर 2019, ये तीन डेटें आपको याद रखना, ठीक है। राष्ट्रपति से मंजूरी मिलते ही ये क्या बन जाता है, सी ए ए कानून बन जाता है, ठीक है। और एक और डेट याद रखो कि 11 मार्च 2024 को केंद्र सरकार ने सी ए ए की अधिसूचना जारी करी है। तो 11 मार्च 2024 भी आपको याद रखना है, ठीक है। जो भारतीय नागरिकता कानून 1955 है ना, इसमें अब तक 6 बार संशोधन हो चुका है। कब कब संशोधन हो चुका ये आपको याद रखना है। और इसके तहत भारत में 5 साल बिता चुके अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान के अल्पसंख्यकों को नागरिकता दी जाएगी। तीन देश के अल्पसंख्यक रहेंगे, अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान, ठीक है। और ये जो अधिनियम है ना, ये अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान के छह धार्मिक समुदायों, वो समुदाय कौन-कौन से हैं, हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाइयों को नागरिकता के लिए पात्र बनाता है, ठीक है। याद रखना, आपसे कौन-कौन से देश के अल्पसंख्यकों को नागरिकता मिलेगी, देशों के नाम पूछे जा सकते हैं। वो छह धार्मिक समुदाय कौन से होंगे, ठीक है, कितने साल भारत में बिता चुके हैं उनको नागरिकता मिलेगी, तो 5 साल बिता चुके हैं, ठीक है। संसद में कब, मतलब कब पेश किया गया, लोकसभा में कब पास हुआ, राज्यसभा में कब पास हुआ, राष्ट्रपति ने कब मंजूरी दी और इसकी अधिसूचना कब जारी की गई, ये कंप्लीट फैक्ट याद रखना। मुझे इन फैक्टों में से एक नंबर दिख रहा है, ओके। और दोस्तों इसी प्रकार से यदि आप बिल्कुल डिटेल में Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, आसान भाषा में Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, Current Affairs को टॉपिक वाइज पढ़ना चाहते हैं, तो हमारी Current Affairs की अपडेट ई बुक लॉन्च हो गई है। इस ई बुक के अंदर आपको Current Affairs के वो सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है। यानी कि इंपॉर्टेंट कंटेंट बिल्कुल भी मिस नहीं होगा हमारी इस ई बुक से, ठीक है। और इसी क्रम में हमारी Static GK की रामबाण ई बुक लॉन्च हो गई है, इस ई बुक को भी परचेस कर सकते हैं। साइंस की ई बुक भी लॉन्च हो गई है और ये सारी ई बुक आपके बहादुर सर और उनकी पूरी टीम ने बहुत ही ज़्यादा मेहनत करने के बाद तैयार करी हैं। तो मैं गारंटी से बोल सकता हूँ, यदि एग्जाम में सिलेक्शन लेना है ना, तो इन सभी ई बुक को आप परचेस कर लीजिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, देश के नए चुनाव आयुक्त यानी कि इलेक्शन कमिश्नर कौन बन गए हैं? तो दोस्तों देश के नए चुनाव आयुक्त जो हैं ये दो लोग बने हैं। कौन? एक तो सुखबीर सिंह संधू और दूसरे हैं ज्ञानेश कुमार। तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों जो चुनाव आयोग है ना, ये कितने सदस्यीय होता है? तीन सदस्यीय होता है। एक तो होते हैं मुख्य चुनाव आयुक्त, ठीक है, तो वर्तमान में जो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं वो है राजीव कुमार। कौन है? राजीव कुमार हैं, ठीक है। और जो दो चुनाव आयुक्त हैं उनकी अभी नियुक्ति की गई है। कौन कौन है? तो एक तो सुखबीर सिंह संधू हैं और दूसरे हैं ज्ञानेश कुमार। तो इनका नाम भी आपको याद रखना। और मुख्य चुनाव आयुक्त जो हैं ये राजीव कुमार हैं। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? सीबीएसई के नए अध्यक्ष बन गए हैं राहुल सिंह, ठीक है। और इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? तो इन्होंने निधि छिब्बर का स्थान लिया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने प्रसार भारती का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया? तो नवनीत सहगल जो है प्रसार भारती के नए अध्यक्ष बन गए हैं। और हम बात करें प्रसार भारती तो इसको ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और ये भारत की सार्वजनिक प्रसारण संस्था है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में करी गई थी। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और नए अध्यक्ष बन गए हैं नवनीत सहगल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईक्यू एयर की वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2023 के मुताबिक दुनिया की सबसे प्रदूषित हवा वाली राजधानी का नाम बताइए। तो अभी आईक्यू एयर ने वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2023 जारी करी है और इस रिपोर्ट के अनुसार सबसे प्रदूषित हवा वाली राजधानी जो है ये मतलब बहुत ही हम कह सकते हैं कि अपने लिए बहुत अच्छी खबर नहीं है। दुनिया की सबसे प्रदूषित हवा वाली राजधानी जो है ये अपने देश की राजधानी नई दिल्ली है। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम और फैक्टरों से क्वेश्चन को समझेंगे तो आईक्यू एयर ने मार्च 2024 में वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2023 जारी करी है और इस रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे प्रदूषित हवा वाली राजधानी जो है ये अपने देश की राजधानी नई दिल्ली है। और इस रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज़्यादा प्रदूषित हवा वाले देशों की बात करें तो बांग्लादेश पहले स्थान पर है, पाकिस्तान दूसरे स्थान पर है और भारत तीसरे स्थान पर है। ओके, और अब बताइए कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस जगह पर भारतीय नौसेना के पहले मुख्यालय नौसेना भवन का उद्घाटन किया है? भारतीय नौसेना का पहला मुख्यालय है नौसेना भवन। अभी तक इसका कोई स्थायी मुख्यालय नहीं था, ठीक है, ये पहला है और इसको नाम दिया गया है नौसेना भवन और इसका उद्घाटन किया है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने और उद्घाटन कहाँ पर किया है? दिल्ली में। ओके, और फैक्टों की बात करें तो मार्च दो हज़ार पंद्रह मार्च 2024 को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने नई दिल्ली में भारतीय नौसेना के पहले मुख्यालय नौसेना भवन का उद्घाटन किया। इससे पहले नौसेना को तेरह अलग अलग स्थानों से ऑपरेट किया जाता था, ठीक है। और ये जो स्थायी मुख्यालय मिल गया है नौसेना के लिए, तो इसकी आधारशिला भी रक्षा मंत्री अरुण जेटली ने रखी थी। कब? 20 अगस्त 2014 को। 2014 में रक्षा मंत्री थे अरुण जेटली और अभी रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, जिन्होंने उद्घाटन किया है भारतीय नौसेना के पहले मुख्यालय का। ओके, अब बताओ कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद चुनाव आयोग ने इलेक्टोरल बॉन्ड का डेटा सार्वजनिक कर दिया है। इसके अनुसार सबसे ज़्यादा चंदा किस पार्टी को मिला है? सभी को पता भी होगा कि सबसे ज़्यादा चंदा जो है ये बीजेपी पार्टी को मिला है। ये काफ़ी बड़ा मुद्दा है, ठीक है, मतलब बहुत बड़ा स्कैम है ऐसा विपक्ष बता रही है। आप लोग भी जानते हैं क्या है क्या नहीं है। मैं यदि कोई यहाँ से आर्ग्यू करूंगा ना तो लोग बोलेंगे आप बीजेपी के हैं, आप कांग्रेस के, इसलिए मैं कोई आर्गूमेंट नहीं करूंगा, मैं केवल डेटा को बताऊंगा। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश जारी किया, चुनाव आयोग से कहा कि आप जो है इलेक्ट्रिकल बॉन्ड का जो डेटा है वो जनता के सामने रखिए, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद चुनाव आयोग ने 14 मार्च 2024 को इलेक्ट्रल बॉन्ड का सारा डेटा अपनी वेबसाइट पर पब्लिश कर दिया है, ठीक है। और इस डेटा के अनुसार किस पार्टी को कितना चंदा मिला है, सबसे ज़्यादा चंदा मिला है बीजेपी पार्टी को 760 करोड़ रुपए, फिर मिला है टीएमसी यानी कि तृणमूल कांग्रेस पार्टी को 1609 करोड़ रुपए, फिर आईएनसी यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी को 1421 करोड़ रुपए, फिर वीआरएस यानी कि भारत राष्ट्र समिति को 1214 करोड़ रुपए मिला है, फिर मिला है बीजेडी को सात सौ पचहत्तर करोड़ रुपए, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल बॉन्ड का जो डेटा जारी हुआ है ना, उसके अनुसार सबसे ज़्यादा चंदा मिला है बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी को। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, व्लादिमीर पुतिन कौन सी भी बार रूस के राष्ट्रपति बने हैं? तो व्लादिमीर पुतिन जो है ये पांचवी बार रूस के राष्ट्रपति बने हैं। डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताइए माइक्रोसॉफ्ट एआई के नए सीईओ कौन बन गए हैं? तो माइक्रोसॉफ्ट एआई के नए सीईओ बन गए हैं मुस्तफ़ा सुलेमान। ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश के बीच सैन्य अभ्यास टाइगर ट्रायम्फ 24 आयोजित हुआ है? तो दोस्तों अभी अपने देश भारत और यूएसए के बीच में संयुक्त सैन्य अभ्यास टाइगर ट्रम्प 24 आयोजित हुआ है, ठीक है। और इसका आयोजन किया गया भारत के पूर्वी समुद्री तट पर, ठीक है। और ये ट्राई सर्विस है, यानी कि इस अभ्यास में तीनों सेनाएं आर्मी, नेवी और एयरफोर्स हिस्सा लेती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2024 में वैश्विक आध्यात्मिक सम्मेलन 2024 का आयोजन कहां पर किया गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा हैदराबाद में।
हम बात करें कि हैदराबाद से कितने Current Affairs के क्वेश्चन बन सकते हैं, वो भी केवल इम्पोर्टेंट। तो देखिए 2024 में भारत में ई प्रिक्स के दूसरे संस्करण का आयोजन हैदराबाद में किया गया। भारत का पहला सोलर साइकिल ट्रैक हैदराबाद में बनाया गया, ठीक है। भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज हैदराबाद में लॉन्च हुआ है। ग्रीन सिटी अवार्ड जो है ये हैदराबाद शहर को दिया गया है। और पहला three T three D printed मानव कॉर्निया जो है ये हैदराबाद में बनाया गया है। और दुनिया का पहला रियल टाइम गोल्ड एटीएम ये भी हैदराबाद में लगाया गया। और भारतीय बाजरा अनुसंधान संस्थान ये भी कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद में। और भारत में अपनी तरह का पहला फिलो केमिस्ट्री टेक्निकल हब ये भी हैदराबाद में स्थापित हुआ है। और देश का पहला पूर्ण महिला स्वामित्व वाला एफएलओ औद्योगिक पार्क ये भी हैदराबाद में बनाया गया है। तो ये हैदराबाद से सारे Current Affairs के क्वेश्चन को आप याद रखेंगे। अब बताइए, हाल ही में पानी और हवा दोनों में चलने वाला हाइब्रिड मानव रहित वाहन किसने विकसित किया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा आईआईटी जोधपुर ने। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में फूलदेई महोत्सव 2024 कहाँ मनाया गया? फूलदेई महोत्सव की बात करें तो ये कहाँ पर मनाया गया है? उत्तराखंड राज्य में। डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए 2024 में आयोजित हुए प्रमुख महोत्सव की बात करें तो बन्नी उत्सव ये आंध्र प्रदेश में मनाया गया, लोसांग महोत्सव सिक्किम में और सिगमो महोत्सव गोवा में, तानसेन महोत्सव बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है मध्य प्रदेश के ग्वालियर में मनाया गया, गीता महोत्सव हरियाणा के कुरुक्षेत्र में, हैथाई अम्मन उत्सव तमिलनाडु में, जल्लीकट्टू महोत्सव ये भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ये मतलब आए दिन विवादों में भी रहता है। कहाँ पर मनाया गया? तमिलनाडु में। कंबाला ये कर्नाटक में और मकरविलक्कू ये उत्सव ये केरला में, ऊंट महोत्सव राजस्थान के बीकानेर में, ठीक है। तो ये प्रमुख महोत्सव हैं, इनको भी आप ज़रूर याद रखेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी ने देश की पहली auto in plant railway siding का शुभारंभ कहाँ पर किया? देश की पहली auto in plant railway siding का शुभारंभ जो है पीएम मोदी जी ने अपने राज्य गुजरात में किया है। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुछ 2024 में पहले वाले क्वेश्चन को हम रिवीजन कर लेते हैं। तो देखिए देश का पहला यूनिटी मॉल यदि पूछा जाए तो ये मध्य प्रदेश के उज्जैन में बनाया गया है। भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज ये कहाँ पर? हैदराबाद में। ऑनलाइन गेमिंग के लिए भारत के पहले उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना मेघालय के शिलोंग में करी गई।
और पहला ग्लोबल प्लास्टिक ओवरशूट डे कब मनाया गया? 28 जुलाई 2023 को। और भारत का पहला गिद्ध प्रजनन और संरक्षण केंद्र ये उत्तर प्रदेश के महाराजगंज जिले में स्थापित हुआ है। और वर्ल्ड सिटीज़ कल्चर फोरम में शामिल होने वाला पहला भारतीय शहर ये बेंगलुरु बन गया है। और भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक आर्क कहाँ पर खोजा गया है? तो ये उड़ीसा में खोजा गया है, ठीक है। तो इनको भी आप ज़रूर याद रखना। ये जो कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन होते हैं, कुछ ऐसे फैक्टर जो डायरेक्टली पूछे जाएंगे, उनका मैं क्विक रिवीजन करा देता हूँ। तो यही सबसे अच्छा तरीका है पढ़ाने का। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, फिलिस्तीन के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं? तो मोहम्मद मुस्तफ़ा जो हैं ये फिलिस्तीन के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं, ठीक है। अब बताइए, हाल ही में भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास लमितिये 2024 का आयोजन किया गया? लमितिये 2024 का आयोजन अपने देश भारत और सेशल्स देश के बीच में किया गया। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। लमितिये का इस साल कौन सा संस्करण है? दसवां संस्करण है। और आयोजन यदि पूछा जाए कि किस देश में आयोजन किया गया, तो सेशल्स देश में ही आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में चमेली देवी जैन पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चमेली देवी जैन पुरस्कार, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। और किस साल दिया गया है ये? तो ये दो लोगों को दिया गया है, एक तो ग्रीष्मा कोठार हैं और दूसरी हैं रितिका चोपड़ा। तो डी ऑप्शन, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा और उपयुक्त दोनों को। हम थोड़ी सी डिटेल को जान लेते हैं। तो जो ग्रीष्मा ठाकुर है ना, ये स्वतंत्र पत्रकार हैं और रितिका चोपड़ा ये इंडियन एक्सप्रेस की पत्रकार हैं और इन दोनों को संयुक्त रूप से 2024 का चमेली देवी जैन पुरस्कार दिया गया। चमेली देवी जैन पुरस्कार क्या है? तो ये महिला पत्रकारों का एक प्रतिष्ठित पुरस्कार है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में मीडिया फाउंडेशन के द्वारा करी गई थी और इसका नाम स्वतंत्रता सेनानी और समाज सुधारक चमेली देवी जैन के नाम पर रखा गया है, ठीक है। तो याद रखना। आइए नेक्स्ट वन की बात करें, पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत के ध्वजवाहक के रूप में किसे चुना गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों शरद कमल के लिए, ठीक है। और शरद कमल ये खेल रत्न पुरस्कार विजेता हैं और दो बार के कॉमनवेल्थ गेम्स चैंपियन रहे हैं, टेबल टेनिस के खिलाड़ी हैं, ठीक है। और इनको आगामी जो पेरिस ओलंपिक होना है 2024 वाला, ठीक है, इसका ध्वजवाहक बनाया गया है। तो शरद कमल का नाम याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दी ऑर्डर ऑफ ड्रुक ग्यालपो प्राप्त करने वाले पहले विदेशी नेता कौन बन गए हैं? ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान याद रखना कौन सा है? The order of Druk Gyalpo, ठीक है। और ये किसको दिया गया? अपने देश के पीएम नरेंद्र मोदी जी को दिया गया। और मोदी जी ये सम्मान प्राप्त करने वाले पहले विदेशी नेता बन गए हैं, ठीक है। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात हुई है भूटान की, तो भूटान की राजधानी थिम्पू है और यहाँ की मुद्राएं एक तो भूटानी नगुलट्रम है और एक मुद्रा है भूटान की क्या? भारतीय रुपया, ठीक है। और यहाँ के राजा कौन है? जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक यहाँ के राजा हैं। और यहाँ की आधिकारिक भाषा जो है यह है जोंगखा। क्या? जोंगखा यहाँ की आधिकारिक भाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना ने अपना पहला अपाचे लड़ाकू हेलीकॉप्टर स्क्वाइन कहाँ पर स्थापित किया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों राजस्थान के जोधपुर में। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हम डिटेल की बात करें तो अपाचे हेलीकॉप्टर को अमेरिका की आरबोइंग कंपनी ने विकसित किया है। याद रखना, अमेरिका की आरबोइंग कंपनी ने अपाचे हेलीकॉप्टर को विकसित किया और ये जो हेलीकॉप्टर है ना, ये विश्व में सबसे उन्नत लड़ाकू हेलीकॉप्टरों में से एक है। इसकी अधिकतम गति है 280 किलोमीटर प्रति घंटा और ये एक मिनट में 138 लक्ष्यों को टारगेट कर सकता है, 138 लक्ष्यों पर हमला कर सकता है, ठीक है। मतलब ये बहुत ही खतरनाक हेलीकॉप्टर है। और अपाचे हेलीकॉप्टर भारत ने खरीदा है, किस देश से खरीदा है? अमेरिका से खरीदा है, ठीक है। और भारतीय सेना ने अपना पहला अपाचे हेलीकॉप्टर स्क्वाड्रन ये कहाँ पर स्थापित किया है? राजस्थान के जोधपुर में स्थापित किया है, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। अब नेक्स्ट वन की हम बात करें तो अभी बताइए कि भारत इटली सैन्य सहयोग समूह की बैठक का बारहवां संस्करण मार्च 2024 में कहाँ पर आयोजित हुआ है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, नई दिल्ली के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2024 में जलवायु सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ पर किया गया? जलवायु सम्मेलन 2024 का आयोजन जो है ये महाराष्ट्र के मुंबई में किया गया। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। विश्व का सबसे ऊंचा राम मंदिर कहाँ पर बनाया जाएगा? पूरे संसार का सबसे ऊंचा राम मंदिर जो है ये कहाँ पर बनाया जाएगा? ऑस्ट्रेलिया के पर्थ शहर में बनाया जाएगा। ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम डिटेल की बात कर लेते हैं। देखिए, विश्व का सबसे ऊंचा राम मंदिर ऑस्ट्रेलिया देश के पर्थ शहर में बनाया जाएगा और इसका निर्माण श्री राम वैदिक एवं सांस्कृतिक ट्रस्ट के द्वारा किया जाएगा। और इसको बनाने में लगभग लागत कितनी आएगी? 600 करोड़ रुपए की। और 150 एकड़ ज़मीन पर यह मंदिर बनाया जाएगा। और इस राम मंदिर की ऊंचाई कितनी होगी? 721 फीट। जबकि अयोध्या में जो राम मंदिर बनाया गया है उसकी हाइट कितनी है? एक इकसठ फीट, मतलब आप डिफरेंस देख पा रहे होंगे, लगभग पाँच चार पाँच गुना ऊंचाई वाला ये मंदिर बनाया जाएगा ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा कंटेनर जहाज ओ ओ सी एल वॉलेंसिया किस देश के द्वारा निर्मित किया गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों चाइना के द्वारा। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसी क्रम में आपसे एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हाल ही में विश्व का सबसे बड़ा क्रूज मियामी बंदरगाह से अपनी पहली यात्रा के लिए निकला है, इस क्रूज का नाम क्या है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इस क्रूज का नाम है icon of the seas. A option सही हो जाएगा। और डिटेल की बात करें तो 27 जनवरी 2024 को विश्व का सबसे बड़ा क्रूज ये मियामी बंदरगाह से अपनी यात्रा के लिए निकला है, ठीक है। और ये जो विश्व का सबसे बड़ा क्रूज है ना, इसका नाम दिया गया है आइकन ऑफ the seize. किसके द्वारा बनाया गया? तो रॉयल कैरेबियन के द्वारा बनाया गया। क्रूज का नामकरण किसने किया है? तो प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी लियोनेल मेसी ने इसका नामकरण किया। क्रूज की लंबाई कितनी है? 1200 फीट तथा ऊंचाई है ये 20 मंजिला है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, समुद्री शैवाल की खेती को बढ़ावा देने के लिए पहला राष्ट्रीय सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित हुआ है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों गुजरात के कच्छ में। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत का पहला डिजिटल राष्ट्रीय पुरालेख संग्रहालय किस शहर में बनाया जा रहा है? याद रखना, भारत का पहला डिजिटल राष्ट्रीय पुरालेख संग्रहालय है और ये बनाया जा रहा है हैदराबाद में। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसकी आधारशिला जी किशन रेड्डी ने रख दी है। कब? 5 फरवरी 2024 को। कहाँ पर? हैदराबाद में। उद्देश्य क्या है? पुरालेखीय विरासत की समृद्धि को संरक्षित करना, ठीक है। इस संग्रहालय में विभिन्न भाषाओं एवं कालखंडों के 1 लाख से अधिक प्राचीन शिलालेखों का प्रदर्शन किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी 2024 में जारी टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स 2023 के अनुसार विश्व का सबसे अधिक भीड़ भाड़ वाला शहर कौन सा है? टॉम टॉम इंडेक्स अभी जारी किया गया फरवरी 2024 में, और इस इंडेक्स के अनुसार दुनिया का सबसे अधिक भीड़ भाड़ वाला यानी कि दुनिया का सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाला जो शहर है ना, यह है लंदन शहर। डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम बात करें, ये इंडेक्स फरवरी 2024 में जारी किया गया और सबसे ज़्यादा भीड़ भाड़ वाले चार शहरों की बात करें तो लंदन पहले स्थान पर है, आयरलैंड का डब, डबलिन दूसरे स्थान पर है, कनाडा का टोरंटो तीसरे स्थान पर है, इटली का मिलान शहर जो है ये चौथे स्थान पर है। इस इंडेक्स में टॉप टेन में दो शहर भारत के भी हैं, ठीक है। एक है कर्नाटक का बेंगलुरु, ये टॉप टेन में छठवें स्थान पर है, और महाराष्ट्र का पुणे है, ये टॉप टेन में सातवें स्थान पर है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों किशोर मकवाना।
बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किशोर मकवाना का याद रखना नाम, ये राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के नए अध्यक्ष बन गए हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मार्च 2024 में प्रथम नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड 2024 किसने प्रदान किए हैं? तो दोस्तों पहली बार नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड दिए गए हैं, ठीक है। और ये अवार्ड किसने दिए हैं? पीएम नरेंद्र मोदी जी ने दिए हैं, ठीक है। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेशनल क्रिएटर अवार्ड मतलब जो बहुत अच्छा कंटेंट क्रिएट करते हैं उनके लिए दिए गए हैं, ठीक है। इनमें कई सारे तो यूट्यूबर भी हैं। तो हम डिटेल से क्वेश्चन को समझ लेते हैं। 8 मार्च 2024 को पीएम मोदी जी ने नई दिल्ली के भारत मंडपम में पहले नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड प्रदान किए हैं और देश भर के कुल 23 लोगों को नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड दिया गया है मोदी जी के द्वारा। और ये पुरस्कार कब से दिए जा रहे हैं, मतलब शुरुआत कब से हुई है? इसी साल। और सकारात्मक बदलाव लाने के लिए और रचनात्मकता का उपयोग करने को बढ़ावा देने के लिए इन पुरस्कारों की शुरुआत करी गई है, ठीक है। टोटल 23 लोगों को दिए गए हैं, लेकिन हमें 23 नाम याद नहीं रखना, कुछ महत्वपूर्ण विजेता हैं, केवल इन्हीं के नाम याद रखो। जैसे सर्वश्रेष्ठ रचनाकार का जो अवार्ड है ये जया किशोरी को दिया गया है, और ग्रीन चैंपियन का अवार्ड ये पंक्ति पांडे को दिया गया। सर्वश्रेष्ठ कहानीकार का पुरस्कार ये कीर्तिका गोविंदा स्वामी को दिया गया है। Cultural ambassador of the year का अवार्ड ये गायिका मैथिली ठाकुर को दिया गया, ठीक है। मैथिली ठाकुर मैंने बताया था कि ये बिहार चुनाव आयोग की एम्बेसडर भी हैं, ठीक है। और टेक कैटेगरी में यानी कि तकनीक की श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ क्रिएटर का अवार्ड गौरव चौधरी को दिया गया। ये टेक्निकल वीडियो बनाते हैं यूट्यूब पर। पसंदीदा ट्रेवल क्रिएटर के लिए अवार्ड दिया गया है कामिया जानी के लिए, ठीक है। तो ये कुछ विजेता हैं, इनका नाम आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2024 में यूनेस्को ने कितने स्थलों को विश्व धरोहर की अस्थायी सूची में शामिल किया है, जिससे भारत में इसकी संख्या सत्तावन हो गई है? तो देखिए, विश्व धरोहर स्थलों की जो अस्थायी सूची है, ठीक है, यानी कि जो प्रोविजनल लिस्ट है, इसमें छह स्थानों को शामिल किया गया है, ठीक है, जिससे संख्या कितनी हो गई है, सत्तावन हो गई है। आइए हम डिटेल से समझ लेते हैं। मार्च 2024 को यूनेस्को ने छह स्थलों को विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची यानी कि प्रोविजनल लिस्ट में शामिल किया है, जिससे भारत में विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में स्थलों की संख्या सत्तावन हो गई है, ठीक है। और यदि हम स्थायी स्थलों की बात करें तो संख्या कितनी है, बयालीस है, ठीक है। जो छह नए विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची मतलब जारी करी गई है, किन स्थानों को शामिल किया गया उनको देख लेते हैं। एक तो मध्य प्रदेश में ग्वालियर का किला है, फिर एक खूनी भंडारा है, ये मध्य प्रदेश के बुरहानपुर में है, चंबल घाटी के रॉक कला स्थल है ये मध्य प्रदेश, और भोजेस भोजेश्वर महादेव मंदिर है ये मध्य प्रदेश के भोजपुर में है, रामनगर है, ठीक है।
मंडला के गोंड स्मारक, और ये कहाँ कहाँ पर फैले हुए हैं? तो मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में और महाराष्ट्र में फैले हुए हैं। और छठवां है the historic ensemble of Dhamnar, ठीक है, ये मध्य प्रदेश के मंदसौर ज़िले में है। तो छह स्थानों के नाम याद रखना, इनको अस्थायी सूची में शामिल किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किसने हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान का उद्घाटन किया? तो दोस्तों अभी हाल ही में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने, किसने? उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान का उद्घाटन किया। इसका उद्देश्य क्या है? तो देश के सभी नागरिकों को संविधान, कानूनी अधिकारों और अपने कर्तव्यों के बारे में जागरूक करना इसका प्रमुख उद्देश्य है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश कौन सा बना है? दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश जो है ये अपना देश भारत बना है। ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और इसी क्रम में आपसे पूछा जाएगा कि सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश कौन सा बना है? तो आप कहेंगे यूएसए बना है, ठीक है। आयातक में पूछा जाएगा तो आप कहेंगे अपना देश भारत और निर्यातक में यूएसए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की उपराष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू किस देश के राष्ट्रीय दिवस समारोह में मुख्य अतिथि के तौर पर शामिल हुई हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों मॉरिशस। अभी दोस्तों राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 12 मार्च 2024 को, कब? 12 मार्च 2024 को मॉरिशस के राष्ट्रीय दिवस समारोह में बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुई, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी समुदाय के लिए आरक्षण बढ़ाकर कितने करने की मंजूरी दे दी है? तो जम्मू कश्मीर के जो उपराज्यपाल है मनोज सिन्हा, इन्होंने एसटी समुदाय के लिए आरक्षण बढ़ाकर 20% करने की मंजूरी दे दी है। पहले ये आरक्षण कितना हुआ करता था? तो 10% हुआ करता था। और इसी क्रम में जम्मू कश्मीर में ओबीसी यानी कि अन्य पिछड़ा वर्ग समुदाय के लिए भी आरक्षण बढ़ाया बढ़ाया गया है। कितना बढ़ाया गया है? 8%। पहले कितना था? तो पहले था 4%, अब कितना हो गया है? 8% हो गया है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, 4 मार्च 2024 को पूर्व नौसेना अध्यक्ष एडमिरल लक्ष्मी नारायण रामदास का निधन हो गया है, उन्हें कौन सा अवार्ड मिल चुका है? तो याद रखना लक्ष्मी नारायण रामदास, आपसे क्वेश्चन यही पूछा जाएगा कि ये कौन थे। जब ऐसा पूछा जाए कि ये कौन थे तो ये पूर्व नौसेना अध्यक्ष थे, ठीक है। और इनका निधन हुआ है 15 मार्च 2024 को। और इनको कौन सा अवार्ड मिल चुका है? रेमन मैग्सेसे अवार्ड इनको मिल चुका है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और हम बात करें ये 15 मार्च 2024 को इनका निधन हुआ है 90 वर्ष की आयु में। और ये कौन थे? तो नौसेना के प्रमुख थे। और कौन से नंबर के? तेरहवें नंबर के। इनका कार्यकाल रहा है 1990 से उन्नीस सौ तिरानवे तक और इनको 2004 में शांति के लिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट वन की हम बात करें तो स्टॉप क्लॉक नियम क्या है, जिसे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल और वनडे इंटरनेशनल में स्थायी बनाया है। तो दोस्तों स्टॉप क्लॉक नियम इसके बारे में हम जान लेते हैं, क्योंकि इस नियम को आईसीसी ने स्थायी बना दिया है। ये नियम क्या है? तो ये नियम है 60 सेकंड के भीतर अगला ओवर शुरू ना करने पर दो वार्निंग के बाद पाँच रन की पेनल्टी लगेगी। ठीक है, 60 सेकंड के अंदर आपको जो नेक्स्ट ओवर है ये शुरू करना ही होगा। यदि आप नेक्स्ट से ओवर शुरू नहीं कर रहे हैं 60 सेकंड के भीतर तो आपको दो बार तो वार्निंग दी जाएगी, इसके बाद पाँच रन की पेनल्टी लगेगी। ये है स्टॉप क्लॉक नियम और इसको आईसीसी ने स्थायी बना दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पाकिस्तान में पहली महिला मुख्यमंत्री कौन बनी है? तो पाकिस्तान के अंदर पहली महिला मुख्यमंत्री जो है ये मरियम नवाज बनी है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हम डिटेल से समझ लेते हैं। तो पाकिस्तान के पंजाब प्रांत की पहली महिला मुख्यमंत्री के रूप में मरियम नवाज ने 26 फरवरी को शपथ ली है। ठीक है, और इनके पिताजी हैं नवाज शरीफ। ठीक है, और चाचा कौन है? शाहबाज शरीफ इनके चाचा हैं जो कि वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं। ठीक है, और मरियम जो हैं ये पाकिस्तान के किसी राज्य की मुख्यमंत्री बनने वाली पहली महिला बन गई हैं। ठीक है, और याद रखना इनकी पार्टी का नाम क्या है? तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज इनकी पार्टी का नाम है। और एक और फैक्ट याद रखना कि पाकिस्तान की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी थी? बेनजीर भुट्टो बनी थी। ओके, और इसी क्रम में एक और क्वेश्चन बताइए कि पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के पहले सिख मंत्री कौन बने? तो पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में अभी इलेक्शन हुए ना, मरियम नवाज यहाँ की मुख्यमंत्री बनी है। तो पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के पहले सिख मंत्री जो हैं ये सरदार रमेश सिंह अरोड़ा बने हैं। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस देश में शोधकर्ताओं ने आठ आंखों और आठ पैरों वाली बिच्छू की एक नई प्रजाति की खोज करी है? तो देखिए दोस्तों, थाईलैंड देश में शोधकर्ताओं ने आठ आंखों और आठ पैरों वाली बिच्छू की एक नई प्रजाति की खोज करी है और इस प्रजाति को नाम दिया गया है यूस्कॉर्पिप्स क्रोचन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2024 में सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने अश्लील और अभद्र सामग्री प्रसारित करने के आरोप में कितने ओटीटी प्लेटफॉर्म को ब्लॉक कर दिया है? तो अभी सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने 18 ओटीटी प्लेटफॉर्म को ब्लॉक कर दिया है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में भारतीय मूल के प्रधानमंत्री लियो वराडकर ने इस्तीफा दे दिया है? तो दोस्तों लियो वराडकर जो है ये भारतीय मूल के प्रधानमंत्री थे, किस देश में थे? तो ये आयरलैंड में थे, लेकिन उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। ओके, हम बात कर लेते हैं आयरलैंड की। तो राजधानी डबलिन है, करेंसी क्या है? यूरो है। और भारतीय मूल के प्रमुख कहाँ कहाँ हैं, किस किस देश में हैं, वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले तो अमेरिका के उपराष्ट्रपति याद रखना कमला हैरिस भारतीय मूल की हैं, और यूके के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ये भी भारतीय मूल के हैं। मॉरिशस के प्रधानमंत्री अरविंद जगन्नाथ जगन्नाथ कहाँ के? अरविंद जगन्नाथ ये भारतीय मूल के हैं। और सेशल्स के राष्ट्रपति वाबेल रामकलावन भारतीय मूल के, पुर्तगाल के प्रधानमंत्री एंटोनियो कोस्टा भारतीय मूल के हैं, और सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी हैं, गियाना के राष्ट्रपति मोहम्मद इरफान अली हैं, सिंगापुर के राष्ट्रपति थर्मन षणमुगरत्नम हैं, और माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्य नडेला ये भी भारतीय मूल के हैं। गूगल के जो सीईओ हैं सुंदर पिचाई ये भी भारतीय मूल के हैं। एडोब के सीईओ शांतनु गुप्ता ये भी भारतीय मूल के हैं। ठीक है, तो ये सारे याद रखना क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन जाता है। ठीक है, बताइए महाराष्ट्र के अहमदनगर का नया नाम क्या रखा गया? तो महाराष्ट्र का जो अहमदनगर है ना, इसका नया नाम रखा गया है अहिल्या नगर। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो अहमदनगर का नया नाम 18वीं सदी की मालवा की रानी अहिल्याबाई होलकर के नाम पर रखा गया है। ठीक है, और महाराष्ट्र के कुछ बदले गए नाम की बात करें तो औरंगाबाद का नया नाम छत्रपति संभाजीनगर रखा गया है, उस्मानाबाद का नया नाम धाराशिव रखा गया है। ठीक है, महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे हैं और महाराष्ट्र के राज्यपाल जो हैं ये हैं रमेश बैस। ठीक है, तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। दोस्तों यहाँ पर हमने हाल ही के कुछ दिनों के Current Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन को डिस्कस किया। यदि आप इसी प्रकार से 5000 से ज़्यादा डिटेल क्वेश्चन को पढ़ना चाहते हैं, पूरे साल के Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, पूरे साल के Current Affairs को आप टॉपिक वाइज भी पढ़ना चाहते हैं, तो हमारी Current Affairs की अपडेट ई बुक लॉन्च हो गई है। इस ई बुक के अंदर आपको Current Affairs का सारा कंटेंट मिल जाएगा जहां से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। ठीक है, और हमारी Static GK की रामबाण ई बुक भी लॉन्च हो गई है। इस ई बुक के अंदर आपको विश्व का भूगोल, भारत का भूगोल, भारत का इतिहास, भारत का संविधान, भारतीय अर्थव्यवस्था, सामान्य विज्ञान और साथ में मिल जाएगा आपको कंप्यूटर जीके, यानी कि A to Z static GK आपको हमारी इस ई बुक से मिल जाएगा। इसी क्रम में हमारी साइंस की ई बुक भी लॉन्च हो गई है और यूपी जीके, याद रखना यूपी जीके प्लस करंट की ई बुक भी लॉन्च हो गई है। इन सारी ई बुक को परचेस करके आप अपनी स्टडी को मजबूत कर सकते हैं, एग्जाम में सिलेक्शन ले सकते हैं, आपके बहादुर सर का दावा है। ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन आपको छोड़कर जा रहा हूं, इसी वीडियो से इस क्वेश्चन को पूछा है हमने, तो एज आ टेस्ट इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लगाएं। तैंतीसवां सरस्वती सम्मान 2023 किसे दिया गया, ठीक है, और किस उपन्यास के लिए दिया गया, ये दो क्वेश्चन आपको ज़रूर बताना है ताकि मुझे भी पता चले कि मेरे स्टूडेंट वीडियो को कितना अच्छे से देखते हैं, कितने अच्छे से पढ़ते हैं। ठीक है, बाकी आपको वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है ना तो वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, भाई बहनों के साथ, आपके व्हाट्सअप टेलीग्राम पर जितने भी स्टडी से रिलेटेड ग्रुप हों सभी ग्रुपों में इस वीडियो को शेयर कीजिए। जो न्यू स्टूडेंट हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में दबा लीजिए बेल आइकन, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ ना उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके, आपको दर बदर भटकने की ज़रूरत ना पड़े और वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। इसी प्रकार से मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट को आप ज़रूर विजिट कीजिए। प्लेलिस्ट की लिंक आपको आई बटन में मिलेगी या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, या फिर अभी आपको स्क्रीन के ऊपर तीन वेरी यूजफुल वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोस को ज़रूर देख लीजिए। Thank you दोस्तों, मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना, अपने माता पिता, भाई बहन सबका खूब ख्याल रखिए, मस्त रहिए, अपनी स्टडी में व्यस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।